आज हमारे पास जो प्रश्न है वह है, निम्नलिखित में से कौन सा लेखक भारतेंदु मंडल का नहीं है? तो इसमें हमारे पास चार विकल्प दिए हुए हैं और हमें ये बताना है कि कौन सा लेखक भारतेंदु मंडल का नहीं है। तो इसके लिए हमारे पास कुछ जानकारियाँ होनी चाहिए, जैसे कि भारतेंदु मंडल क्या है। देखिए, भारतेंदु मंडल भारतेंदु हरिश्चंद्र के समकालीन लेखकों और कवियों का एक ऐसा समूह था या एक ऐसा ग्रुप था जिसे आप कह सकते हैं, जो आपस में साहित्य लेखन पर चर्चा परिचर्चा किया करता था। भारतेंदु मंडल की जो सबसे प्रमुख विशेषता थी वह थी समस्या पूर्ति विधा। देखिए, समस्या पूर्ति में क्या होता है, किसी भी काव्य का एक छोटा सा अंश दे दिया जाता है और फिर उन्हें उस अंश का प्रयोग करते हुए पंक्तियों को पूर्ण करना होता है। कई बार परीक्षा में प्रश्न प्रश्न इस प्रकार से भी पूछा जा सकता है कि समस्या पूर्ति विधा निम्नलिखित में से किससे संबंधित है, तो वहाँ पर आपको ध्यान देना है कि आपको भारतेंदु मंडल का नाम देना है। यदि विकल्प में भारतेंदु मंडल ना देकर के भारतेंदु युग दिया हुआ है तो भी वह उत्तर सही होगा। देखिए, भारतेंदु मंडल के जो प्रमुख सदस्य थे उनके नाम मैंने आप लोगों को यहाँ पर दे दिए हैं, जैसे कि भारतेंदु हरिश्चंद्र स्वयं, प्रताप नारायण मिश्र, बालकृष्ण भट्ट, ठाकुर जगमोहन सिंह, अंबिका चरण व्यास, राधाचरण गोस्वामी और बद्रीनारायण चौधरी प्रेमघन। तो ये सात प्रमुख कवि और लेखक थे भारतेंदु मंडल के। तो यदि हमें इनके नाम पता है तो हम आसानी से इस प्रश्न को हल कर सकते हैं। तो देखिए, हमारे दिए गए विकल्पों में राजा लक्ष्मण सिंह का नाम लिखा हुआ है। यह विकल्प जो है यही उत्तर सही होगा, क्योंकि भारतेंदु मंडल के सदस्य राजा लक्ष्मण सिंह नहीं थे। चूँकि विकल्प में दिया हुआ है इसलिए इनके बारे में मैं आपको कुछ पंक्तियां बता दूं। राजा लक्ष्मण सिंह भारतेंदु पूर्व युग के लेखकों में गिने जाते हैं। साथ ही ये बहुत ही ज़्यादा प्रसिद्ध हैं अपनी संस्कृतनिष्ठ हिंदी भाषा शैली के कारण। तो अगर कभी आपसे इनके बारे में पूछा जाए तो आप इस तरह की चीज़ों को हमेशा दिमाग में रखिएगा। आशा करता हूँ आपको इस प्रश्न को हल करके भी अच्छा लगा होगा।